हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे हम आज के अपने इस रीडिंग में कि आपके जो पार्टनर हैं वो आपके बारे में क्या कुछ सोच रहे हैं। ठीक है, रीडिंग का टॉपिक यही है। ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। और रीडिंग जिनके साथ भी रेजोनेट करती है, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आप लोग। आप लोग रेमेडी एंड रिचुअल्स के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहा है, स्क्रीन पे नंबर नहीं दिख रहा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नंबर दिख रहा होगा। ठीक है, तो वहाँ से आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक, सो जो लोग भी करवाना चाहते हैं रेमेडी रिचुअल्स या फिर आप लोग टारो कार्ड रीडिंग, कुंडली रीडिंग, पाम रीडिंग अगर करवाना चाहते हैं तो उसके लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, और जो लोग भी मुझसे जो है ट्री लेना चाहते हैं, क्रिस्टल्स लेना चाहते हैं, वो लोग भी कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए निकालते हैं कार्ड्स, आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं। ओके, गाइड करें। और आप सबको ये भी बता दूं, thank you so much, आप लोग मेरे रूही की रसोई चैनल से जुड़े हैं। मैं वहाँ पे उन्हीं लोग का नाम लेती हूँ जो लोग मेरे मेरे वहाँ पे रेसिपीज़ जो भी शेयर की जाती हैं आपसे, वो डेली रेगुलर बेसिस पे देखते हैं। और हर कमेंट, हर वीडियो के नीचे अगर आपका कमेंट रहा तभी मैं आपका नाम लूँगी। ठीक है, तो आप लोग ज़रूर उस चैनल पे विज़िट कीजिए। आप लोग जो है विज़िट करके और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। रूही की रसोई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है उस चैनल का। <clears throat> Okay, और जस्ट अ मिनट, <coughs> मुझे खांसी आ रही थी। ओके, सो वहाँ पे जो है लिंक दिया गया है, आप लोग वहाँ से सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को। ठीक है, और वहाँ पे वीडियोस देखिए और कम से कम पाँच वीडियो के नीचे अगर आपका सेम नेम से कमेंट मिला तो मैं आपकी जो है आ, मैं आपका जो कहूँगी कि रीडिंग मैं आपकी करूँगी। ठीक है, यहाँ पे, ठीक है ना, सब्सक्राइब के साथ साथ आपको कमेंट भी करना है। ठीक है, वहाँ पे रीडिंग से रिलेटेड नहीं, आप लोग जो भी वहाँ पे डिस जो है बनाई गई है उसके अकॉर्डिंग जो भी आपको जैसा भी लगता है वो वीडियो देख करके जो भी फील होता है या जैसा भी लगता है आपको देख करके आप वहाँ पे कमेंट कीजिए। रीडिंग से रिलेटेड वहाँ पे कमेंट मत कीजिएगा क्योंकि मैं ऐसे भी नाम ले ही लेती हूँ। ठीक है ना, तो आपको रीडिंग से रिलेटेड वहाँ पर कमेंट नहीं करना है। विजिट कीजिए एक बार, वहाँ पर देखिए वीडियोज़ को, कम से कम पाँच वीडियो के नीचे कमेंट आपका ज़रूर रहना चाहिए। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, गाइड करें, गाइड करें एंजल्स। ओके, ठीक है, क्या सोच रहे हैं? Okay, sorry, okay, last card, bottom of the deck, turning in का कार्ड है, बॉटम ऑफ द डेक। ठीक है, ओके, चलिए कार्ड्स की एनर्जी ये बता रही है आपके कार्ड्स की कि आपके जो पार्टनर है ना, बहुत सारे लोगों की बातें सुन रहे हैं, बहुत सारे लोगों की बातें सुन करके और बहुत ज़्यादा एक होता है ना जैसे कि शांत ही हो चुके हैं, शांत अवस्था में जा चुके हैं, शांत सब कुछ अपने अपने मन को, अपने दिल को कंट्रोल कर लिया है इस पर्सन ने। ठीक है, ऐसी एनर्जी जो है ना आते हुए मुझे नज़र आ रही है आपके आपके कार्ड से। आपकी एनर्जी के अनुसार से दिख रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना ये प्यार मोहब्बत ठीक है, बट यहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें ऐसी दिखाई दे रही हैं जहाँ पे आ, आप दोनों के रिश्ते में देखिए यहाँ पे आ गया कार्ड, थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट का कार्ड यहाँ पे आ गया है। ठीक है, तो यहाँ पे यस किसी ना किसी की ये बात सुन रहे हैं ये पर्सन। ठीक है, और उसकी बातों बातों को सुन करके आपके पार्टनर को काफ़ी ज़्यादा पेन हो रहा है, काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है। आपके पार्टनर जो है ना यहाँ पे इनका माइंड काफ़ी स्ट्रेसफुल एनर्जी में है, काफ़ी स्ट्रेस है इस पर्सन की एनर्जी के अनुसार से। आपके पार्टनर ना मुझे मुझे ना अपने माइंड को कंट्रोल में रखते हुए दिखाई दे रहे हैं, अपने माइंड को कंट्रोल करते हुए ये पर्सन मुझे दिखाई दे रहे हैं। अपने माइंड को एक जो होता है ना कि जैसे कि अपने ऊपर काबू पा लेना, आपके पार्टनर ठीक वही काम कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि इनको ऐसा फील हो रहा है कि अगर ये पर्सन अपने माइंड पे काबू नहीं पाएंगे तो ये किसी और अवस्था में मिलेंगे आपको। ठीक है, जैसे कि जो होता ना कि फ्रस्ट्रेशन की वजह से इंसान थोड़ा सा मैड हो जाता है, थोड़ा एक होता ना कि घबराहट सी होने लगती है आपके पार्टनर को। ठीक है, तो आपके पार्टनर के अंदर ये एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। अपने हालातों से ये पर्सन काफ़ी परेशान है, मुझे जहाँ तक दिख रहा है ना इनके हालात भी सही नहीं दिख रहे हैं। इनकी एनर्जी ऐसी बता रही है कि इनकी फाइनेंशियल कंडीशन हो सकती है ख़राब, या फिर इनके जो इमोशनल चीज़ें हैं वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं, इनके इमोशंस इनके आ, मतलब बैलेंस में नहीं है। इनके साथ जो है इनका जो रिलेशन है, रिलेशन में तो आप देख ही रहे हैं कि क्या चल रहा है, रिलेशन में भी कुछ चीज़ें अच्छी नज़र नहीं <coughs> <coughs> सॉरी, रिलेशन में भी कुछ चीज़ें अच्छी नज़र नहीं आ रही हैं आपके पार्टनर को, ठीक है। तो हर तरफ से एक तरीके से इंसान जब लॉस में जाता है ना तो उसका माइंड काफ़ी स्ट्रेस में हो जाता है। आपके पार्टनर का बस वही माइंड है, आपके पार्टनर का बस वही है कि ये क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्यों मेरे साथ हो रहा है, है ना। तो ये एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है। आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक ऐसी एनर्जी भी है जिसे कहते हैं ना कि आ, बहुत हार्ड हो रहा है, मेरी लाइफ में बहुत हार्ड वक्त चल रहा है, बहुत हार्डली जो है ना यहाँ पे जो रिलेशन है ये है मेरे लाइफ का, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन चल रही है आपके और आपके पार्टनर के बीच में। ऐसी एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। ऐसा दिखता है कि आपका और आपके पार्टनर के बीच में बहुत धीरे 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 करके चीज़ें आगे बढ़ी हैं, बहुत धीरे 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 करके आपका और आपके पार्टनर का रिलेशनशिप बना है, ठीक है ना। वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है आपके कार्ड्स में। आपके और आपके पार्टनर के बीच में मुझे ये भी दिखता है जैसे कि देखिए क्या है ना कि आपके पार्टनर थोड़ा सा थोड़ा सा जो है ना, देखिए क्या होता है ना कि भेड़ियों के बीच में ये पर्सन फंस चुके हैं। हालांकि ये पर्सन भेड़िया नहीं है, लेकिन भेड़ियों के बीच में फंस चुके हैं ये पर्सन। ऐसा दिख रहा है कि चारों तरफ चारों तरफ लोग ही लोग, लोग ही लोग है ना, और जो है ना इनको सब सुनाने में लगे हैं इस रिश्ते के बारे में कि तुम्हारा रिश्ता ऐसा है, तुम्हारा रिश्ता वैसा है, ठीक। माइंड बहुत डिस्टर्ब हो रहा है इस पर्सन का। चलिए आपके पार्टनर की इनर वॉइस ऐसी है कि इस पर्सन का मतलब अपने मन की अपने दिल की सुनते हुए दिखाई दे रहे हैं ये पर्सन, अपने मन की अपने दिल की सुन करके है ना जो है ना ये करना चाहते हैं। देखते हैं कि इनका मन क्या कहता है। इनर वॉइस जो कार्ड है इनके मन की बात कह रहा है, तो इनके मन, इनका मन क्या कह रहा है अपने पार्टनर के बारे में ये बता दीजिए, क्या कह रहा है इनका मन। High priestess again, high priestess का कार्ड, ये भी हाई प्रिस्टेस का ही कार्ड है और ये हाई प्रिस्टेस का कार्ड आया है अगेन। तो यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि इनका मन ये कह रहा है कि तुम अपने इंट्यूशंस की सुनो, ठीक है, या टारो कार्ड रीडर की या किसी एस्ट्रोलॉजर की, है ना, हेल्प लो, जिससे जो है तुम्हारा रिलेशन बेहतर हो सकता है। जैसे कि हम रेमेडी करवाते हैं किसी टारो कार्ड रीडर से, किसी एस्ट्रोलॉजर से, है ना, तो रेमेडी एंड रिचुअल्स करवाने के लिए भी इनका मन कह रहा है, क्योंकि इस रिलेशनशिप में जो भी हैं बातें, है ना, उसको देखना, उसको फील करना और रियलिटी को चेक करना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपके पार्टनर जो है ना, इनका मन कह रहा है कि एक बार तुम टारो कार्ड रीडिंग सेशन लो, ठीक है, हीलिंग सेशन लो, हीलिंग करवाओ, स्पेल करवाओ, इनका मन कह रहा है कि तुम कुछ ऐसी चीज़ें करो जो कि किसी को पता ना चले, यानी कि गुप्त तरीके से कुछ चीज़ें करवाओ जिसे सिर्फ तुम जानते हो और जो कर रहा है वो जानता है, बाकी कोई तीसरा ना जानता हो, ठीक है। तो आपके पार्टनर का जो है मन ये कह रहा है, ठीक है। ओके, इनका मन इतना ज़्यादा किस बात को लेकर के परेशान है, ये पर्सन इतना ज़्यादा रो क्यों रहे हैं, ये मुझे बताइए। ये इतना ज़्यादा रो क्यों रहे हैं? यहाँ आया है कार्ड the lovers का कार्ड एकदम से, ये देखो। इनका मन इसलिए रो रहा है कि आप जो है इनके साथ नहीं हैं, आप इनके साथ नहीं हैं, जिससे ये पर्सन प्यार करते हैं, जिससे ये पर्सन इतना ज़्यादा अटैच है, वही साथ नहीं है, इसलिए ये पर्सन रोते हुए दिखाई दे रहे हैं। इनका प्यार, इनका जो फीलिंग है, यहाँ पे देखो बॉटम ऑफ the deck भी टू ऑफ कप्स का कार्ड आया है ना। तो प्यार मोहब्बत है ना, इस पर्सन ने अपने पार्टनर को खो दिया है, किसी कारणवश खो दिया, कोई भी कारण हो सकता है खोने का, बट यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन आपसे प्यार बहुत करते हैं और इनको एहसास हो चुका है कि अब जो है ये प्यार उस तरीके से नहीं हो पाएगा। <coughs> ओके सॉरी, um, कभी-कभी, uh, अचानक से आ जा रहा है ना। ओके, uh, सो मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना, यहाँ पे, uh, आपसे बहुत प्यार करते हैं और इसी बात का तो इनको दुख है कि ये चीज़ें क्यों हो रही हैं, आखिर क्यों हो रही हैं, है ना। पेशेंस किस, पे, किस बात की पेशेंस रखी है इस पर्सन ने, ये मुझे बताइए। पेशेंस किस बात की रखी हुई है इस पर्सन ने? यहाँ पे टू कार्ड्स हैं, मैं नहीं लूँगी, वन कार्ड हमें चाहिए बस। पेशेंस किस बात का रखा है इस पर्सन ने? सिक्स ऑफ कप्स। पेशेंस रखा है इस पर्सन ने कि आप दोनों के बीच में बातें भी होंगी। यहाँ पे देखिए एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, बातें भी होंगी और ये पर्सन आपको प्रपोजल भी देंगे और आप इनको प्रपो-, इनका प्रपोजल जो है एक्सेप्ट भी करोगे, ठीक है। यहाँ पे इस पर्सन ने पेशेंस इसीलिए रखा है, अपने दिल को काफ़ी ज़्यादा, एक कहते हैं ना कि संभाल के रखना, चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा अपने दिल को बहुत ज़्यादा, अ, अ, एक होता है ना जैसे कि हम अपने दिल को बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा फील करते हैं कि यार, अ, हमारा जो दिल है ना, अ, हमारा वैसे पर्सन के पास जाए, यानी कि हमारा रिश्ता वैसे पर्सन के साथ बने जो कि हमें बहुत अच्छे तरीके से जानता हो, हमारे साथ लॉयल भी रहे, है ना। तो आपके पार्टनर इसीलिए जो है आपके साथ जाना चाहते हैं कि क्योंकि ये काफ़ी टाइम से आपको जाना जानते हैं, ठीक है, और जानते हैं, इसीलिए यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन ने पेशेंस रखा है कि नहीं, ठीक है, आज हम नहीं मिल रहे हैं, कल भी नहीं मिले, दो दिन बाद, दो महीने बाद, चार महीने बाद हम मिलेंगे तो ठीक है। तो ये एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। <clears throat> ओके, तो ये न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, लव की न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं या फिर किसी और चीज़ की न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, ये बताइए, क्योंकि यहाँ पे गोइंग विद the flow का कार्ड है, है ना। क्या चीज़ की बिगनिंग करना चाहते हैं? फाइव ऑफ सॉर्ड्स, ओके, तो ये लड़ाई झगड़े ख़त्म करके, मिसअंडरस्टैंडिंग्स ख़त्म करके, और यहाँ पे करना चाहते हैं क्या? प्यार भरी शुरुआत, ठीक है। यानी कि इस लड़ाई झगड़े को ख़त्म करके, थर्ड पार्टी की बातों को छोड़ के, इग्नोर करके यहाँ पे ये पर्सन चाहते हैं कि आप इनके साथ वो प्यार भरे, मोहब्बत भरे पल जो है फिर से इनको लौटा दे। कोई लौटा दे वो मीठे मीठे पल, है ना। तो वही वाला जो है ना यहाँ पे दिख रहा है मुझे कि आपके पार्टनर जो है ना वो मीठे मीठे पल, वो प्यारे प्यारे पल जो है ना आपके पार्टनर जो है यहाँ पे लाना चाहते हैं। ये मिसअंडरस्टैंडिंग्स ख़त्म करना चाहते हैं पूरी तरीके से। किस चीज़ से बाहर निकलना चाहते हैं ये पर्सन, गाइड करें। किस चीज़ से बाहर निकलना चाहते हैं ये पर्सन, गाइड करें। सेवन ऑफ कप्स, अपनी कन्फ्यूज़न से ये पर्सन बाहर निकलना चाहते हैं। देखो यहाँ पे ब्रेक थ्रू का कार्ड और यहाँ पे सेवन ऑफ कप्स, अपनी कन्फ्यूज़न से ये पर्सन बाहर निकलना चाहते हैं। ये पर्सन की एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है कि अगर आपके लिए कोई कन्फ्यूज़न थी या आपको एज अ ऑप्शन चूज़ कर रहे थे, आपको एज अ ऑप्शन ये पर्सन ट्रीट कर रहे थे, तो अब जो है ना इस पर्सन को एज अ ऑप्शन आपको जो है ट्रीट नहीं करना चाहता है। ये पर्सन क्लियर हो जाना चाहते हैं कि यस आप, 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 बस आप, ठीक है। इसलिए यहाँ पे ये अपनी कन्फ्यूज़न को ख़त्म करना चाहते हैं, एकदम से ख़त्म करके यहाँ से निकलना चाहते हैं और आपकी लाइफ में आना चाहते हैं, ठीक है। सो चलिए देखते हैं ये जो पर्सन है धीरे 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 क्यों आ रहे हैं, धीरे धीरे क्यों चलना चाहते हैं, ये गाइड करें, धीरे धीरे ये पर्सन क्यों चलना चाहते हैं। ओके, किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। ये पर्सन धीरे धीरे चलना चाहते हैं। ये पर्सन चाहते हैं कि ये पर्सन बहुत ही प्यार के साथ, बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ, बहुत ही ज़्यादा एक जो होता है ना लॉयल्टी के साथ, लॉयल पर्सन होकर के आपकी ज़िंदगी में वापस आए। इसीलिए ये पर्सन स्ट्रैटेजी प्लान करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। और लाइफ में जो चीज़ें खो गई हैं, हो सकता है कि फाइनेंशियल इश्यूज़ हों, है ना, तो फाइनेंशियली पहले ये पर्सन अपने आप को स्टेबल करना चाहते हैं और स्टेबल करके तब धीरे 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 करके आपकी लाइफ में एंट्री करने के बारे में फ़ील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे एक न्यू बिगनिंग के साथ साथ हैप्पीनेस भी दिखाई दे रही है, यहाँ पे सेलिब्रेशन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे एक छोटा सा बहुत ही प्यारा सा घर है। तो <clears throat> हर चीज़ को सेलिब्रेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी <coughs> सॉरी तो आ, हर हर चीज़ को सेलिब्रेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है ना, वो मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। चलिए और देखते हैं, हीलिंग करना चाहते हैं ये पर्सन। फाइव ऑफ पेंटिकल्स, मैंने कहा ना फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं इनके, फाइनेंशियली ये पर्सन परेशान है। फाइनेंशियली के साथ साथ ये पर्सन ऐसा हो चुका है कि फाइनेंस सही नहीं होने के कारण से इनके अपने भी इनको धोखा दे चुके हैं, इनके अपने भी इनसे दूर जा चुके हैं, ठीक है। तो अब दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना अपनी फाइनेंशियली चीज़ों को जो है ना सही करना चाहते हैं, पहले अपनी हीलिंग करना चाहते हैं। फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी ये भी बता रही है कि ये पर्सन जो बातें नहीं बोल पाए हैं वो बातें भी बोलने के लिए जो है ना, या भूल जाने के लिए थोड़ा सा अपने आप को रिलैक्स करना चाहते हैं, थोड़ा सा हील करना चाहते हैं, ठीक है। ये पर्सन सोच रहे हैं कि थोड़ा सा चीज़ें जो है ना स्टेबल हो जाएं, चीज़ें जो हैं अच्छी हो जाएं, उसके बाद हम देखेंगे कि क्या है क्या नहीं है, ठीक है। तो <clears throat> ये पर्सन स्टेबल क्यों नहीं हो पा रहे हैं, ये पर्सन पल पल क्यों बदल रहे हैं, गाइड करें, क्यों बदलते हुए नज़र आ रहे हैं ये पर्सन। ये पर्सन बहुत जल्दी अभी कह कर के बदल भी जाते हैं आपके पार्टनर, है ना। इनके अंदर ये एनर्जी दिखाई दे रही है मुझे, पलटू पलटू महाराज हैं ये, पलटू महाराज। <laughs> ओके, सिक्स ऑफ सॉर्ड्स, एकदम से आगे बढ़ने की चाहत इनकी इतनी ज़्यादा होती है कि पल भर पल भर में अगर इनको कोई प्रॉफिट नज़र आएगा ना तो ये पर्सन उस चीज़ को छोड़ करके दूसरे में कन्वर्ट हो जाते हैं। ये एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा आगे बढ़ने की चाहत में कुछ चीज़ें अचानक से छोड़ जाते हैं जो कि इनके लिए ख़तरनाक साबित होती है, ठीक है। तो ये दिख रहा है इनका माइंड डिस्टर्ब किस बात को लेकर के है, ख़ास बात क्या है, वो माइंड इतना ज़्यादा स्ट्रेस में क्यों है इनका, गाइड करें। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स, देखो यहाँ पे सक्सेस नहीं मिल रही है, ना है रिलेशनशिप में, ना फाइनेंस में, ना करियर में, बिजनेस डूब रहा है, है ना। तो हर तरीके से इनको क्या हो रहा है, चीज़ें काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रही हैं, चीज़ें काफ़ी ज़्यादा स्टक हो रही हैं। यहाँ पे ये पर्सन आगे नहीं बढ़ पा रहे, इनको सक्सेस नहीं मिल पा रही है, इसकी वजह से इनका माइंड बहुत ख़राब चल रहा है, ठीक है। और माइंड ख़राब होने की वजह से यहाँ पे देखो टू ऑफ सॉर्ड्स है ना, ये डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं, एकदम से डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं। तो चीज़ें क्या हो रही हैं, चीज़ें उलझी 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 हुई हैं, है ना। तो यहाँ पे उलझनों को सुलझाना तो होगा, इनको ही सुलझाना होगा। तो यहाँ पे दिख रहा है ना कि आपके पार्टनर जो है ना अपने माइंड को शांत नहीं कर पा रहे हैं, नहीं रख पा रहे हैं अपने माइंड को शांत। इनके माइंड को कंट्रोल कौन करना चाहता है, इनको दबाना कौन चाहता है, या ये पर्सन अपने आप को इतना ज़्यादा घिरा हुआ क्यों महसूस कर रहे हैं, गाइड करें। अगला कार्ड जो है ना ये मुझे यही बता रहा है कि ये पर्सन अपने आप को घिरा हुआ महसूस कर रहे हैं, ठीक है। अपने आप को घिरा हुआ, अपने आप को बहुत मजबूर सा फील कर रहे हैं। तो क्यों फील कर रहे हैं ये पर्सन ऐसा?
टेन ऑफ कप्स का कार्ड। यहाँ पे ये इनके अपने ही जो है ना, इनके घर वाले ही जो है ना इनके आ, इनको कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हो स्ट्रेंथ का कार्ड है, इनके घर वाले ही इनको कंट्रोल कर रहे हैं, यानी कि ये जो पर्सन है आपके, इनके घर वाले काफ़ी ज़्यादा आपसे नाखुश हैं या आपके साथ इनको नहीं देख सकते हैं या आपके साथ इनका रिश्ता नहीं तय करना चाहते हैं, इसलिए जो है ये पर्सन घिरे हुए हैं, अपनों के बीच में ये पर्सन घिरे हुए हैं, क्योंकि ये पर्सन चाहते हैं ऐसा रिलेशनशिप, लेकिन इनके घर वाले जस्ट जो है एकदम अपोजिट है, ठीक है। इनके घर वाले जो है ना यहाँ पे एकदम ये नहीं कर पा रहे, इनको सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से आपके पार्टनर को यहाँ पे परेशानी हो रही है। आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं कि मैं क्या करूँ, है ना, क्योंकि यहाँ पे अपने ही जब दुश्मन बन जाते हैं ना तो आ, मतलब ज़िंदगी बड़ी अजीब हो जाती है, बड़ी अलग हो जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ की एनर्जी के अनुसार से मुझे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके पार्टनर ये सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। सो, चलिए फिर करते हैं रीडिंग को ख़त्म, मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। और अभी जाके रूही की रसोई चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वहाँ पे पाँच वीडियो कम से कम देखिए, ठीक है। और देख करके तभी आपको कमेंट करना है, ऐसा नहीं कि हाँ पाँच वीडियो देख लिया और कमेंट कर दिया, ऐसा कुछ नहीं होगा, वहाँ मैं वहाँ पे चेक करूँगी। <laughs> ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अगली रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।